Hi friends, welcome to ixambee. So इस वीडियो पे हम डिस्कस करेंगे bank of maharashtra के स्केल 2 एंड स्केल 3 के एग्जाम के पैटर्न के बारे में। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारा video. Very good afternoon to all of you, welcome to ixambee। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ कर लो, because आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोटिवेशन की। लिखा तो Vacancy है, लेकिन किस चीज़ का मोटिवेशन? तो मोटिवेशन कहाँ से आता है? मोटिवेशन आता है सबसे पहला नंबर ऑफ Vacancy, कि हाँ मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिला है एंड मुझे ये क्रैक करना है। तो अपॉर्चुनिटी भी छोटा नहीं है, बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। स्केल 3 पे 100 Vacancy, स्केल 2 पे 400 Vacancy. तो ऐसा कभी मत सोचो कि ये IBPS PO का जो रिक्रूटमेंट है उससे छोटा जॉब है, ये बल्कि उससे एक लेवल का ऊपर का जॉब है, राइट। तो Vacancy या मोटिवेशन हम जो भी बोल ले वो तो है, ठीक है। Vacancy भी एक पार है एंड यही चीज आपको मोटिवेट करेगा एग्जाम को देने के लिए। तो समझते हैं एग्जाम पैटर्न। अब हम आगे बढ़ते हैं, चलते हैं क्वालिफिकेशन। क्या क्वालिफिकेशन आपको मांगा गया है? यहाँ पे क्वालिफिकेशन स्केल 2 के लिए मांगा गया है bachelor degree in any discipline, ठीक है। अगर आपके पास JAIIB या CAIIB है तो वो डिजायरेबल है, एसेंशियल उन्होंने नहीं बोला है। एसेंशियल का मतलब है चाहिए ही हमको, डिजायरेबल मतलब है तो बहुत अच्छा है, नहीं है तो कोई बात नहीं, कंपटीशन एग्जाम तो आप ऐसे भी फाइट कर रहे हो। और स्केल 3 की बात करें तो स्केल 3 में भी सेम चीज मांगा गया है, कोई डिफर नहीं है। हाँ, अगर प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है तो उसको भी कंसिडर किया जाएगा। तो ये और में है, लेट्स नॉट डिस्कस that, ठीक है। अब आते हैं हम एक्सपीरियंस में। तो देखो, मुझे पता है आप में से बहुत लोग ऐसे हो जिन्होंने अपने ग्रेजुएशन के बाद ना you have literally tried very hard to clear IBPS PO का exam, to work in the corporate, to work in the public sector bank, but किसी वजह से नहीं हुआ है। तो आप अभी कहाँ पे हो? आप अभी या तो HDFC के साथ हो, या तो कोटक महिंद्रा के साथ हो, है ना, या कोई भी पब्लिक सेक्टर, मतलब कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक के साथ, प्राइवेट शेड्यूल कमर्शियल बैंक के साथ आप एज एन ऑफिसर काम कर रहे हो। देखो यहाँ पे अगर मैं स्केल 2 की बात करूँ, सिर्फ उन्होंने बोला एज एन ऑफिसर। अब वो आपका कुछ चीज़ नहीं देखेंगे, चाहे आप सेल्स डिपार्टमेंट में हो, आप फॉरेक्स डिपार्टमेंट में हो, आप चीज़ों को मैनेज कर रहे हो, आप एचआर डिपार्टमेंट में हो, आप किसी भी डिपार्टमेंट में हो प्राइवेट बैंक के, अगर आप एक ऑफिसर हो, this is an opportunity, right? This is an opportunity which is standing at your door. You just have to open it and grab it, that's it, है ना। उस तरीके से मैं देखूंगा इसको। अब बैंक बोल रहा है एक्सपीरियंस, मतलब, अ, जो bank of maharashtra है वो आगे बोल रहे हैं इन एक्सपीरियंस में, experience in credit related areas, branch head incharge is preferable. ये प्रेफरेबल है, ये एसेंशियल नहीं है। तो आप कतई ऐसा ना सोचो कि हाँ मैंने तो बैंक को हेड नहीं किया या मैं तो डिपार्टमेंट का इंचार्ज नहीं था तो मैं कैसे करूँ। नो, 3 साल अगर आपका एक्सपीरियंस है एज एन ऑफिसर, चाहे आपका वर्क रोल कुछ भी रहा हो, तो आप एलिजिबल हो एंड ये आपको देना चाहिए। स्केल 3 की बात करें, जो एक लेवल और ऊपर वाली जॉब है, यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा उन्होंने मांगा है।
पाँच साल उन्होंने मांगा है। Five year as an officer in schedule commercial bank in any, मतलब प्राइवेट सेक्टर भी इंक्लूड है। The candidate should have minimum one year experience as branch manager head out of the five years. तो मैं बताऊं, यहां पे बहुत सारे लोग जो पब्लिक सेक्टर बैंक में भी है ना, वो लोग भी आ जाएंगे, बिकॉज ऐसे बहुत लोग हैं जो है ना छः सात सालों से स्केल वन स्केल टू पे ही जॉब कर रहे हैं, मतलब उनका प्रमोशन नहीं हुआ है एंड उनके पास तो ये पाँच साल के साथ साथ ना ये सारा एक्सपर्टाइज भी है, they will also come, right. So ये एक बहुत अपॉर्चुनिटी है आप दोनों के लिए। अगर हम एज की बात करें तो एज रिजर्व पैंतीस से पच्चीस से पैंतीस साल है और इसमें है पच्चीस से thirty eight years, but yes reservations के जो भी क्राइटेरिया है government के वो तो एप्लीकेबल रहेगा, ठीक है। तो दिस इज एन अपॉर्चुनिटी, ठीक। तो ये ना मैं आपको फ्यूचर के लिए भी बता दूं, मतलब आप अगर ग्रेजुएशन कर रहे हो आज के दिन में and if you are aspiring to become a banker in public sector bank, ठीक है, तो अगर ऐसा नहीं है अगर आपका आईबीपीएस क्लियर नहीं हो रहा है ना तो कोई बात नहीं है, आप किसी प्राइवेट सेक्टर बैंक में ज्वाइन कर लो। ये ऐसे तीन साल, ये सब वैकेंसी ना हर साल आते हैं, ये दिखता नहीं है क्योंकि ये रेगुलर नहीं है, बट हर साल देखो चार सौ का vacancy, it's not a you know it's it's मतलब आप आईबीपीएस का एसओ का एग्जाम आप देख लो, जहां जहां पे पचास पचास का वैकेंसी आया है एक बैंक में, वहां bank of maharashtra अकेले जर्नलिस्ट चार सौ रिक्रूट कर ले रहा है। So it's a very very big number, right. तो प्रिपरेशन भी करो आप साइड बाय साइड और आप किसी बैंक में भी जॉब कर लो if your long term goal is to become a banker, ठीक है। बाकी तैयारी तो आप RBI की भी कर सकते हो, okay, but yes start your career, because ऐसे अपॉर्चुनिटीज ना यहाँ पे कंपटीशन कम होता है and literally this are very you know अगर आप एक सही दिशा फॉलो करोगे यू कैन डू इट। तो जिस वजह से अगर जब मैं सही दिशा की बात किया तो मैं बात करूंगा स्टडी प्लान। तो ये वीडियो के बाद आज शाम को आपको स्टडी प्लान के वीडियो भी मिल जाएगा, सो वॉच दैट ऑल्सो। बढ़ते हैं आगे। अब vacancy and exam pattern, vacancy हमने देख लिया है, ठीक है। एग्जाम पैटर्न की बात करें तो स्केल जो टू एंड थ्री है, देखो Q R E and professional knowledge. तो ये प्रोफेशनल नॉलेज में ये जो साठ क्वेश्चन है, मतलब देखो टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ मार्क, ठीक। मतलब एसेंशियली ये है कि एक क्वेश्चन में एक मार्क कैरी करेगा, बट वो तो एक्चुअल क्या होगा वो हैंड आउट में हमको पता चलेगा। लेकिन most important point to note is इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग, ठीक है। सो आप ये क्यू आर ई जो नॉर्मल प्रैक्टिस से बन जाएगा और जो प्रोफेशनल नॉलेज है आपका, ये तो आप जो काम कर रहे हो ना उससे आप क्लियर कर सकते हो, जिसका सब वेटेज सबसे ज़्यादा है and you can literally clear it out. अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें जो नॉर्मल है वही है, आप एग्जाम दोगे, एग्जाम के बाद है ना वन रेस टू फोर के क्राइटेरिया पे आपको इंटरव्यू पे बुलाया जाएगा। आप जब इंटरव्यू देने जाओगे, इंटरव्यू का एग्जाम, आप जो एग्जाम लिखोगे उसका सिक्सटी परसेंट वेटेज और चालीस परसेंट इंटरव्यू का वेटेज, ये दोनों मिलके जाएगा। मतलब इसमें कोई मेंस एग्जाम नहीं है, है ना, सिर्फ प्री है, इसमें सिर्फ प्री है और आपको इंटरव्यू पास करना है, that's it. And based on that a merit list will be prepared. अगर आप टॉप 400 पे हो तो the job is yours and the opportunity is yours. So grab the opportunity my dear friends. मिलते हैं किसी और वीडियो में, but before I say thank you and good bye, right, तो please do consider the expert faculties for quants, Karan Sardana sir, for reasoning Anshul Malik sir, for you know professional knowledge it's me and Amit Pari sir, for quants में you know Neha ma'am is also there to guide you along with the Karan sir, and for English it's Satakshi ma'am. ठीक है, so with this let's meet in some other lecture. Till then unfold your potential and always remember ixambee helps you prepare 50% faster.